नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आज की यह वीडियो आपके सीटेट एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सोशल साइंस के सिलेक्टेड वही प्रश्न करवाऊंगा जो परीक्षा में सर्वश्रेष्ठ साबित होंगे। मात्र 20-25 मिनट की इस वीडियो में सोशल साइंस के सभी प्रकार के बेहतरीन प्रश्नों को खत्म किया जाएगा। यह वीडियो तीव्र गति से चलेगी, तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक कहता है कि पाक जल संधि किन देशों के बीच स्थित है? श्रीलंका तथा मालदीव, भारत तथा श्रीलंका, भारत तथा मालदीव, भारत तथा पाकिस्तान। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, भारत तथा श्रीलंका के मध्य कौन सी जल संधि है? पाक जल संधि है। राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू, भारत तथा श्रीलंका। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है दो, विविधता में एकता किसके द्वारा रचा गया शब्द है? इंदिरा गांधी के द्वारा, बी आर अंबेडकर के द्वारा, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा या महात्मा गांधी के द्वारा? राइट आंसर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो राइट आंसर की अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर राइट होगा। जवाहरलाल नेहरू ने विविधता में एकता शब्द रचा था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है तीन, क्या कहता है? कथनों पर विचार करके विकल्प चुने। कथन ए कहता है कि रेगिस्तान में छत्रक शैल पाई जाती हैं। कथन बी कहता है कि नदी घाटी में चाप झील पाई जाती है। सही कथन चुनना है। केवल ए होगा, केवल बी होगा, ए और बी दोनों होंगे या इनमें से कोई नहीं होगा। राइट आंसर तो यहाँ पर कौन कौन से हो जाएंगे? कथन ए कहता था कि रेगिस्तान में छत्रक शैल पाई जाती हैं, बिल्कुल बिल्कुल पाई जाती हैं, राइट कथन होगा। रेगिस्तान में जो छत्रक शैलों का निर्माण होता है किस प्रकार से होता है? रेगिस्तान में जब पवनें चलती हैं तब वहाँ की जो बालू होती है, बालू के ढेर बन जाते हैं, ठीक, बालू के क्या बन जाते हैं? ढेर बन जाते हैं, जिसे क्या कहते हैं? बालू का डिब्बा भी कहते हैं। याद रखेंगे आप सभी लोग, बालू का डिब्बा भी इसे कहते हैं छत्रक शैल को, ठीक, क्या कहते हैं? बालू का डिब्बा भी इसी को कहते हैं। अब बात करें नदी घाटी में चाप झील पाई जाती हैं, बिल्कुल पाई जाती हैं। ये दोनों ही कथन इंपॉर्टेंट कथन है। रेगिस्तान में छत्रक शैल पाई जाती हैं जबकि नदी घाटी में चाप झील पाई जाती हैं। दोनों कथन यहाँ पर सही हैं, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर राइट होगा, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर चार, लद्दाख में किस धर्म के लोग तिब्बत का मौखिक संग्रह ग्रंथ केसर सागा को गाते हैं और उस पर नाटक खेलते हैं? केवल बौद्ध लोग, मुसलमान और बौद्ध, हिंदू और बौद्ध, केवल हिंदू। राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन नंबर टू, मुसलमान और बौद्ध लोग तिब्बत का मौखिक ग्रंथ जिसे क्या कहते हैं? केसर सागा कहते हैं, इसको गाते हैं और उस पर नाटक खेलते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, मुसलमान और बौद्ध।
क्वेश्चन नंबर फाइव, कौन सा आंदोलन संयुक्त राज्य अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोगों के लिए समान अधिकारों की मांग कर रहा था? उन्मूलन आंदोलन, नागरिक आंदोलन अधिकार, मजदूर आंदोलन, स्त्री अधिकार आंदोलन। राइट आंसर जो यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर टू हो जाएगा। नागरिक अधिकार आंदोलन को किसने शुरू किया था? उस व्यक्ति का नाम भी आप सभी लोग याद रखेंगे। कब शुरू किया गया था? ये शुरू किया गया था 1955 में। कब? 1955 में एक महिला ने किया था। उस महिला का नाम था रोजा पार्क्स। क्या नाम था? रोजा पार्क्स उस महिला का नाम था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसने अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोगों के लिए समान अधिकारों की मांग की थी। कब? 1955 में यह आंदोलन शुरू हुआ था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है सिक्स। जनसंख्या वितरण शब्द से क्या तात्पर्य है? किसी विशिष्ट क्षेत्र में समय के साथ जनसंख्या में किस प्रकार परिवर्तन होता है? किसी विशिष्ट क्षेत्र में जन्म लेने वाले लोगों की संख्या के संदर्भ में मृत्यु प्राप्त करने वाले लोगों की संख्या, किसी दिए हुए क्षेत्र में लोग किस रूप में वितरित हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर अगर होगा तो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर राइट होगा। जनसंख्या वितरण का मतलब होता है कि भूपृष्ठ पर लोग किस प्रकार वितरित हैं, इस बात से इसका अर्थ लगाया जाता है। किसी दिए गए दिए हुए क्षेत्र में लोग किस रूप में वितरित हैं, इसी को कहते हैं जनसंख्या वितरण। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है सात। स्वामी विवेकानंद ने एक धार्मिक सुधार संघ की स्थापना की जिसे ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाता था। कथन बी कहता है कि ब्रह्म समाज मद्रास में स्थापित किया गया था। केवल ए सही है, केवल बी, दोनों ए और बी, ना तो ए ना ही बी। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? स्वामी जो विवेकानंद थे उन्होंने किस संघ की स्थापना की थी? उन्होंने रामकृष्ण मिशन संघ की स्थापना की थी, ना कि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तो कथन एक ऐसा होगा, गलत हो जाएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। किसने? राजा राम मोहन राय ने इसकी स्थापना की थी। और अगर विवेकानंद की बात करें तो विवेकानंद ने किस संघ की स्थापना की थी? उस संघ का नाम था रामकृष्ण मिशन। क्या नाम था? रामकृष्ण मिशन उस संघ का नाम था। जो मतलब यहाँ पर एक बात और समझेंगे आप सभी लोग, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी। अगर आपसे पूछ ले ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? 1828 में। ठीक, 1828 में कहाँ पर की गई थी? कलकत्ता में की गई थी। कहाँ पर? कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई थी। अब ऑप्शन नंबर यहाँ पर कथन बी कहता है कि ब्रह्म समाज मद्रास में स्थापित किया गया था, बिल्कुल गलत हो जाएगा। ब्रह्म समाज की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। कब हुई थी? 1828 में हुई थी, राजा राम मोहन राय ने की थी। तो यहाँ पर दोनों ही कथन कैसे दिए गए? बिल्कुल गलत दिए गए हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर राइट होगा, ना तो ए ना ही बी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है आठ।
उद्यान कृषि का अर्थ है गेहूं उगाना, आदिम कृषि, फलों व सब्जियों को, पशुपालन। तो यहाँ पर बताना है कि उद्यान कृषि का अर्थ क्या होता है। इसका अर्थ होता है फलों एवं सब्जियों वाली कृषि को। किसे? फलों एवं सब्जियों को उगाने वाली कृषि को कहते हैं उद्यान कृषि। ठीक, राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। बात करें अब नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है नाइन। भारतीय संसद में सम्मिलित है। भारतीय संसद में क्या सम्मिलित है? लोकसभा और राज्यसभा, सभा, राज्यसभा, प्रधानमंत्री, स्पीकर और लोकसभा, राष्ट्रपति, संसद के दोनों सदन। राइट आंसर यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? अगर बात करें भारतीय संसद में प्रमुख कितने अंग होते हैं? तीन अंग होते हैं। राष्ट्रपति होता है और संसद के दोनों सदन लोकसभा और राज्यसभा। राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर फोर, राष्ट्रपति और संसद के दोनों सदन। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है दस। किस गवर्नर जनरल ने रेलवे और टेलीग्राफ सिस्टम की सेवाओं की शुरुआत की? लॉर्ड कैनिंग ने, लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड वेलेजली ने या लॉर्ड बेंटिक ने? राइट आंसर की अगर बात करें आपका हो गया रेलवे, जिसकी स्थापना अठारह सौ तिरपन चौवन में की गई थी। ठीक, टेलीग्राफ सिस्टम भी उसी समय आया था। कब आया था? ठीक, इस, इसकी स्थापना किस व्यक्ति ने की थी, किस गवर्नर जनरल ने की थी? उस गवर्नर का नाम क्या था? उस गवर्नर का नाम था लॉर्ड डलहौजी। क्या नाम था? लॉर्ड डलहौजी, जिसने क्या किया था? विलय नीति अपनाई थी। कैसी नीति? विलय नीति इसने अपनाई थी और अवध का इसने क्या किया था? विलय कर लिया था। कब? अठारह सौ छप्पन में अवध का इसने विलय कर लिया था। ठीक, कुशासन के आरोप में। ये भी आप सभी लोग याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सुनहरा रेशा से क्या अभिप्राय है? चाय, कपास, पटसन या जूट? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? जो सुनहरा रेशा होता है उसका मतलब होता है पटसन। क्या मतलब होता है? पटसन से इसका मतलब होगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर बारह, लोकसभा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? G V Mavalankar, A V Rai, P A Sangma, Balram Jakhari. तो कौन सा यहाँ पर राइट आंसर होगा? लोकसभा के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? गणेश, किसे? गणेश वासुदेव मावलंकर को। तो इनका पूरा नाम क्या है? गणेश मावलंकर। इनका पूरा नाम हो जाएगा जीवी मावलंकर, जिन्हें लोकसभा के पिता के रूप में जाना जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है तेरह, लद्दाख रेगिस्तान के अधिकांश निवासी हैं ईसाई हैं, मुसलमान, बौद्ध एवं मुसलमान, ईसाई एवं बौद्ध, सिख एवं जैन।
जब हमने आपको बताया था केसर सागा जो ग्रंथ है वो कौन से लोग गाते हैं, तो वहीं से ये भी क्वेश्चन वहीं से सम्मिलित है। ठीक, लद्दाख रेगिस्तान में अधिकांश निवासी कौन कौन से हैं? अगर आपसे इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे, अगर आपसे पूछ ले कि लद्दाख में ज़्यादातर जो जनसंख्या रहती है किस धर्म की रहती है, तब आप बताएंगे बौद्ध एवं मुसलमान। यहाँ पर भी राइट आंसर क्या होगा? बौद्ध एवं मुसलमान लद्दाख के रेगिस्तान में अधिकांश निवासी हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है चौदह। लद्दाख में हेमिस प्रसिद्ध है। हेमिस दोस्तों एक है उत्सव, लद्दाख का एक उत्सव है जिसे कहते हैं हेमिस। काफी प्रसिद्ध उत्सव मनाया जाता है। कहाँ मतलब कि ये प्रसिद्ध है, मंदिर में, चर्च में या बौद्ध मठ में या गुरुद्वार में। तो राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका कौन सा? मठ में, बौद्ध मठ में यह प्रसिद्ध है। ठीक, हेमिस। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है पंद्रह। भारत में किस मुगल शासक के मकबरे में दोहरे गुंबद का पहला उदाहरण मिला है? ठीक, किसके गुंबद में? अकबर का मकबरा, हुमायूं का मकबरा, बाबर का मकबरा, औरंगजेब का मकबरा। राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू, हुमायूं का मकबरा में क्या हुआ कि दोहरे गुंबद का उदाहरण देखने को मिलता है। राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर टू, हुमायूं का मकबरा। यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर सोलह। वायुमंडल की परतों में जब हम ऊपर जाते हैं तब वायुदाब बढ़ता है, घटता है, समान रहता है, केवल ए, केवल बी, ए और दो, मत ए बी दोनों, ना ही ए और ना ही बी। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही होगा? जब हम वायुमंडल की परतों के ऊपर जाते हैं तब क्या होता है वायुदाब में? वायुदाब घटता है। कैसा होता है? वायुदाब घटता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी कैसा होगा? बिल्कुल सही हो जाएगा, केवल बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है सत्रह। द्रवित मैग्मा से बने शैल को क्या कहते हैं? बताना है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आग्नेय कहते हैं, अवसादी कहते हैं या कायांतरित कहते हैं। राइट आंसर यहाँ पर होगा जो द्रवित मैग्मा की ठंडे होने से जिस शैल या चट्टान का निर्माण होता है उसे कहते हैं प्राथमिक शैल। प्राथमिक शैल का मतलब होता है आग्नेय शैल। क्या मतलब होता है? इसको कहते हैं प्राथमिक शैल, यानी कि ये पहली पहली वाली होती है, इस, इसलिए इसको कहते हैं प्राथमिक शैल को आग्नेय शैल भी कहा जाता है। इसका निर्माण कैसे होता है? मैग्मा के ठंडा होने से इसका निर्माण होता है। अगर बात करें अवसादी चट्टान की या अवसादी शैल की, इसमें अवसाद पाए जाते हैं, कह सकते हैं इसे परतदार चट्टान भी कहते हैं, परतदार चट्टान भी कहते हैं। और इसमें क्या होता है? इसमें जीवाश्म भी पाए जाते हैं। ये पॉइंट आप याद रखेंगे, इसमें क्या पाया जाता है? जीवाश्म भी पाया जाता है। अगर बात करें कायांतरित की, जो कायांतरित चट्टान या रू, इसे रूपांतरित चट्टान भी कहते हैं। इसमें आग्नेय शैल, कौन कौन सी शैल? आग्नेय और और आपकी अवसादी दोनों के, दोनों में क्या होता है, दाब की जब प्रक्रिया होती है तब इन दोनों का इसको सम्मिलित रूप में जो दाब इस पर पड़ता है, जो इसका रूप बदल जाता है, ठीक, इन दोनों का रूप परिवर्तन ही क्या कहलाता है, कायांतरित चट्टान कहलाता है। ठीक, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है अठारह। निम्नलिखित में से कौन सा वैदिक साहित्य शिक्षक के चरणों के पास बैठने के लिए है? वेदांगों ने, वेदांगों ने, ठीक, उपनिषद, अरण्यक या ब्राह्मण। तो यहाँ पर जो बात की गई है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक, कौन सा वैदिक साहित्य शिक्षक के चरणों के पास बैठने के लिए है, उसे कहते हैं उपनिषद। क्या कहते हैं? उपनिषद। उपनिषद का अर्थ ही होता है, उप का मतलब होता है समीप बैठना। क्या होता है? पास में बैठना। क्या होता है? पास में बैठना, इसका मतलब ही होता है, ठीक। निषद का मतलब होता है बैठना, उप का मतलब होता है पास में, तो राइट मतलब कि डायरेक्ट इसका आंसर हो जाएगा उपनिषद। वैदिक साहित्य में शिक्षक के चरणों के पास बैठने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आ चुका है यहाँ पर उन्नीस। उन्नीस कहता है कि कक्षा में सामाजिक न्याय के प्रोत्साहन के शिक्षण में शिक्षक को निम्नलिखित में से का उदाहरण देना चाहिए। यहाँ पर किसकी बात की गई है? सामाजिक न्याय के प्रोत्साहन की बात की गई है। अगर आप बच्चों को समझाएंगे कि न्याय, अगर बच्चों को क्या क्या समझाना है आपको न्याय के प्रोत्साहन के बारे में, तो आप इनमें से कौन सा उदाहरण देना चाहेंगे? छुआछूत अस्पृश्यता का उन्मूलन संविधान का अनुच्छेद सत्रह बिल्कुल राइट कथन है, ये भी आप उदाहरण देकर समझा सकते हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। आरक्षण नीति को भी समझा सकते हैं। ये दोनों कथन कैसे हैं? ये सामाजिक न्याय को प्रोत्साहित करते हैं। न्यायिक समीक्षा यहाँ पर नहीं होगा, यानी कि सी यहाँ पर गलत होगा और बाकी दोनों कथन यहाँ पर सही हो जाएंगे। कह सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड राइट होगा। ए और बी दोनों सत्य हैं, जबकि सी यहाँ पर गलत हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है बीस। सामान्यतया गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले वर्ष आपके एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक। ध्रुवों के निकट, भूमध्य रेखा के निकट या दोनों में से कोई नहीं। राइट आंसर की अगर बात करें, जो सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती हैं, होती हैं कहाँ पे होती हैं? ये होती हैं भूमध्य रेखा के निकट। याद रखेंगे आप सभी लोग, भूमध्य रेखा के निकट सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती हैं। क्वेश्चन नंबर 21 कहता है कि देवानाम प्रिय और प्रियदर्शी राजा द्वारा अपनाई गई उपलब्धियां कनिष्क, बिंबिसार, अशोक या चंद्रगुप्त। कहने का मतलब है कि देवानाम प्रिय और प्रियदर्शी जैसी उपलब्धियां किस शासक ने अपनाई थी? कनिष्क ने या बिंबिसार ने, अशोक ने या चंद्रगुप्त ने? राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, अशोक ने। यहाँ पर आप समझेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट को भी। देवनाम प्रिय और प्रदर्शनी जो मिला है ये किस किसमें देखने को मिला है? ये मिले हैं अशोक के अभिलेखों में। जो अशोक के ज़्यादातर अभिलेख लिखे गए वो खरोष्टी भाषा में लिखे गए हैं, यानी कि खरोष्टी लिपि में ज़्यादातर अशोक के अभिलेख लिखे गए हैं। इस खरोष्टी लिपि को 1838 में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने इस लिपि को पढ़ा था। उसी को पता चला कि जो अशोक राजा है उसकी लिपियों में क्या लिखा हुआ है, देवनाम प्रिय और प्रदर्शी लिखा हुआ है। ठीक, बात करेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है बाईस। मैनियाक कहाँ का प्रमुख भोजन है? गंगा बेसिन, अफ्रीका या अमेजन का? राइट आंसर यहाँ पर होगा अमेजन। अमेजन का प्रमुख भोजन क्या है? मैनियाक वहाँ का एक प्रमुख भोजन है। यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर तेईस। कहता है कि कई जिलों के विभिन्न तालुकों में भूमि के मामलों का निपटारा द्वारा किया जाता है, यानी कि किसके द्वारा किया जाता है? जिलाधिकारी, तहसीलदार, पटवारी या ग्राम पंचायत के द्वारा। यहाँ पर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कई जिलों के विभिन्न तालुकों में, तालुकों में मतलब तहसील भी कह सकते हैं, तालुक का मतलब तहसील भी आप समझ सकते हैं। ठीक, भूमि के मामलों का निपटारा किसके द्वारा किया जाता है? जिलाधिकारी, तहसीलदार, पटवारी या ग्राम पंचायत। राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका तहसीलदार। तहसीलदार क्या करता है? भूमि के विवादों को सुनता है। ठीक, भूमि के विवादों को सुनता है और कास्ट सर्टिफिकेट को भी जारी करता है। कौन करता है? तहसीलदार करता है। और पटवारी या लेखपाल की बात करें तो ये भूमि मापन से संबंधित है, भूमि को नापता है और उसके आंकड़े जो होते हैं उनको एकत्र करता है और मतलब कि उनसे जो भूमि के जो कागजात होते हैं उनको क्या करता है? सुरक्षित करता है। बस उसका इतना ही काम होता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है चौबीस। दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना व गिरना क्या कहलाता है? ज्वार भाटा, महासागरीय धाराएं या तरंगे? राइट आंसर यहाँ पर होगा ज्वार भाटा। क्या होगा? ज्वार भाटा। उठते उठते जल को क्या कहते हैं? ज्वार कहते हैं। उठते जल को ज्वार कहते हैं और गिरते जल को कहते हैं भाटा। गिरते जल को क्या कहते हैं? भाटा कहते हैं और उठते जल को कहते हैं ज्वार। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, निम्नलिखित में से मदों में से कौन सी मद कैलिको के नाम से जानी गई जिसे पुर्तगाली भारत से यूरोप ले ले गए थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन सी मद थी जिसे कैलिको के नाम से जाना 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 जाता था, जिसे पुर्तगाली भारत से यूरोप ले गए थे? फुटकर माल, पीड्स गुड्स, मसाले, सूती कपड़े या मलमल। राइट आंसर यहाँ पर होगा सूती कपड़े। क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर होगा सूती कपड़े, जिसे किसके नाम से जाना जाता था?
कैलिको के नाम से जाना जाता था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है 26। निम्नलिखित में से कौन सी गैस हमें सूर्य की हानिकारक किरणों से बचाती है? कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ओजोन। तो कौन सी गैस होती है जो सूर्य से आने वाली हानिकारक किरणों से बचाती है? उस गैस का नाम हो जाएगा ozone gas. Right answer option number third, ozone gas. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है 27। कथन ए कहता है कि पृथ्वी की सबसे पतली परत मेंटल होती है, पृथ्वी की सबसे भीतरी परत क्रोड होती है। सही कथन यहाँ पर चुनना है। केवल ए, केवल बी, ए और बी या कोई नहीं। राइट आंसर की अगर बात करें तो जो कथन यहाँ पर ए कहता है कि पृथ्वी की सबसे पतली परत कौन सी होती है? मेंटल। मेंटल नहीं होती है, जो सबसे पतली परत होती है उसे कहते हैं परपटी। क्या कहते हैं? उसे कहते हैं परपटी, जो कि सबसे ऊपरी परत होती है या पृथ्वी की सबसे प्राथमिक या पहली परत होती है, जो कि सबसे ऊपरी परत होती है और पतली परत होती है। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत को क्या कहते हैं? क्रोड कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रोड कहते हैं। बिल्कुल सही कथन हो जाएगा। बात करें अगर परपटी की, ठीक, परपटी होती है पहली परत। कौन सी? पहली परत होती है पृथ्वी की परपटी। दूसरी परत होती है कौन सी? मेंटल। दूसरी परत होती है मेंटल और तीसरी परत होती है क्रोड। तीसरी परत कौन सी होती है? क्रोड होती है। पहली पर जो परपटी होती है यानी कि जो पृथ्वी की पहली परत होती है, इसको सियाल के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें सिलिका और एलुमिना पाया जाता है। मेंटल को सीमा के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से? सीमा के नाम से जाना जाता है। सीमा का मतलब होता है, यहाँ पर हो जाएगा आपका एस। क्या होगा? यहाँ पर होगा एस। एस से हो जाएगा सिलिका और मा से यम, यम से हो जाएगा मैग्नीशियम। सिलिका और मैग्नीशियम पाया जाता है मेंटल परत में। और क्रोड में क्या क्या पाया जाता है? क्रोड को कहते हैं निफे। क्या कहते हैं? क्रोड को दोस्तों कहते हैं निफे। इतना भी आप सभी लोग याद रखेंगे, इसे कहते हैं निफे। निफे का मतलब होता है एन और एफ, ठीक, एफ ई। इससे हो जाएगा निकेल। क्या होगा? निकेल। एफ ई से हो जाएगा फेरस यानी कि लोहा। तो यहाँ पर तीनों परत के बारे में आपको जानकारी हो चुकी है। तो पहली परत आपकी होती है जो पतली परत होती है, उस परत का नाम होता है भूपर्पटी। यहाँ पर गलत हो जाएगा। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत यानी कि जो सबसे लास्ट वाली परत होती है क्रोड होती है, बिल्कुल सही। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर कैसा होगा? ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर राइट होगा, केवल और केवल बी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर 28, संसद के डिजाइनर कौन थे? माउंटबेटन थे, राजगोपालाचारी थे, जवाहरलाल नेहरू थे, एडमिन लुटियंस थे।
कौन सा यहाँ पर राइट होगा? संसद के डिजाइनर का नाम पूछा गया है। संसद के डिजाइनर का नाम था एडविन लुटियंस। ठीक, क्या नाम था? एडविन लुटियंस डिजाइनर का नाम था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है उनतीस, शैल जिसमें जीवाश्म होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अवसादी शैल, कायंत्रित शैल या आग्नेय शैल। राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका अवसादी शैल। अवसादी शैल को परतदार शैल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? परतदार शैल भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जीवाश्म पाए जाते हैं। ठीक, जीवाश्म पाए जाते हैं आपके अवसादी शैल में ही। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है तीस, कहता है कि रेगिस्तान की विशेषता है विरल वनस्पति, अधिक वर्षण, अल्प जल वाष्पन। तो कौन सा कथन यहाँ पर सही होगा? केवल ए, केवल बी, दोनों ए और बी, ना तो ए ना ही बी। अगर राइट आंसर की बात करें, जो रेगिस्तान की जो विशेषता होती है वहाँ पर वनस्पति कम पाई जाती है, तो कह सकते हैं वहाँ पर वनस्पति विरल मात्रा में पाई जाती है। ऑप्शन जो यहाँ पर कथन दिया गया है पहला, ये तो सही हो जाएगा। अधिक वर्षण, रेगिस्तान में अधिक वर्षा नहीं होती है। अगर अधिक वर्षा हो तो वहाँ पर वहाँ पर क्या होगा? तो वहाँ पर फसल भी उग सकती है, ऐसा नहीं हो सकता है वहाँ पर वर्षा नहीं होती है। अल्प जल वाष्पन भी नहीं होता है। तो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर राइट होगा, जो कि रेगिस्तान की विशेषता है विरल वनस्पति। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर राइट होगा, केवल ए। क्या होगा? केवल ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर इकतीस, चाप झील कहाँ पाई जाती है? हिमनद में, नदी घाटी में या रेगिस्तान में? कौन सा कथन यहाँ पर सही होगा? ए वाला होगा या बी? ए बी दोनों, या ना ही ए है और ना ही बी है। किसकी यहाँ पर बात की गई है? चाप झील। कौन सी झील? चाप झील कहाँ पाई जाती है दोस्तों? चाप झील पाई जाती है आपकी नदी घाटी में। कहाँ पर? नदी घाटी में चाप झील पाई जाती है। और रेगिस्तान में पाए जाते हैं छत्रक शैल। क्या पाए जाते हैं? छत्रक शैल पाए जाते हैं राज रेगिस्तान में। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? नदी घाटी। सिर्फ ऑप्शन यहाँ पर कौन सा है? केवल बी। यहाँ पर केवल बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मिस्र निम्नलिखित फसल के लिए प्रसिद्ध है। कपास के लिए मिस्र प्रसिद्ध है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिस्र किस लिए प्रसिद्ध है? मिस्र कपास के लिए प्रसिद्ध है। मिस्र मिस्र को किसका वरदान माना जाता है? नील नदी का वरदान मिस्र को माना जाता है। याद रखेंगे आप सभी लोग। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तैंतीस आ चुका है। सहारा एक गर्म रेगिस्तान है। सहारा अफ्रीका के उत्तरी भाग में स्थित है। कौन सा कथन यहाँ पर सही होगा? केवल ए, केवल बी, ए और बी या कोई नहीं। तो यहाँ पर बात की गई सहारा रेगिस्तान की। सहारा रेगिस्तान कहाँ पड़ता है? ये अफ्रीका में पड़ता है, जो कि कैसा रेगिस्तान है या मरुस्थल है? ये एक गर्म मरुस्थल है। कैसा मरुस्थल है? गर्म मरुस्थल है। बिल्कुल सही कथन हो जाएगा। सहारा अफ्रीका के उत्तरी भाग में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उत्तरी भाग में स्थित है। तो दोनों ही कथन यहाँ पर कैसे दिए गए हैं? बिल्कुल सही दिए गए हैं। कह सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड ए और बी दोनों यहाँ पर हो जाएंगे।
यहाँ पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, बंगाल टाइगर कहाँ मिलते हैं? कौन से टाइगर? बंगाल टाइगर कहाँ मिलते हैं? पर्वतों में, डेल्टा क्षेत्रों में, अमेजन में। कहाँ पर मिलते हैं? ये मिलते हैं दोस्तों कहाँ पर? ये अमेजन में मिलते हैं। कहाँ पर ये मिलते हैं? अमेजन में नहीं मिलते हैं, जबकि कहाँ पर मिलते हैं? ये मिलते हैं डेल्टा क्षेत्रों में। कहाँ पर? डेल्टा क्षेत्रों में बंगाल टाइगर मिलते हैं। अगर बात करें जो ब्रह्मपुत्र, गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान है, वहीं पर क्या मिलते हैं? जो डेल्टाई क्षेत्र है वहीं पर मिलते हैं, बंगाल टाइगर मिलते हैं। ठीक, बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है पैंतीस, कोलकाता किस नदी के तट पर स्थित है? ऑरेंज, हुगली, भागीरथी। कौन से तट पर कोलकाता स्थित है? हुगली नदी के तट पर कौन स्थित है? कोलकाता स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छत्तीस, जनसंख्या पिरामिड क्या है? जनसंख्या का आयु लिंग संगठन का आलेखीय निरूपण। जब किसी क्षेत्र का जनघनत्व इतना बढ़ जाता है कि लोग ऊंची इमारतों में रहते हैं, बड़े नगरीय क्षेत्रों में जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप। तो यहाँ पर बात की गई है जनसंख्या पिरामिड की। जनसंख्या पिरामिड का मतलब क्या होता है? जनसंख्या का आयु लिंग संगठन का आलेखीय निरूपण ही क्या कहलाता है? जनसंख्या पिरामिड कहलाता है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर कैसा होगा? राइट हो जाएगा। बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है सैंतीस, वे तीन मुख्य कारक कौन से हैं जिनसे जनसंख्या में परिवर्तन होता है? जन्म, मृत्यु और विवाह, जन्म मृत्यु और प्रवास, जन्म मृत्यु और जीवन प्रत्याशा। राइट कथन यहाँ पर कौन सा होगा जो कि जनसंख्या परिवर्तन का एक मुख्य कारक होते हैं? जनसंख्या परिवर्तन के मुख्य तीन कारक होते हैं। कितने होते हैं? तीन कारक होते हैं। वे कौन कौन से कारक होते हैं? एक तो आपका होता है जन्म दर, दूसरी होती है मृत्यु दर और तीसरी होती है प्रवास। कह सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू राइट होगा। जन्म, मृत्यु और प्रवास ये जनसंख्या के प्रमुख तीन घटक हैं जनसंख्या परिवर्तन के। ठीक, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू। क्वेश्चन आपके लिए यहीं तक थे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।